सोलन के वाड नंबर 11 में डिग्री कॉलिज के समीप सड़क की हालत बेहत खसता है। लेकिन उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही है। उन्होंने बताया कि इस गड़े के कारण कई दुरघटनाएं हो चुकी है। कई वहाँ इस गड़े में गिर चुके हैं। इसलिए वह चाहते हैं कि इस गड़े को जल्द ही भरतिया चाहे। पिर बड़े मुश्किले केंब उपर निकालते हैं। और इससे बड़े मुश्किले उपर वा डंगा है। यहां पर वा कनाम चेंबर रहा कनाम पड़ावा घड़ा है। अभी पी कनाम आई पेच मालों ने इसमें कोई शूद नी लीवी और ना इसमें अपीड़ाव्ड वालोंसे निकाला अब अब इस पूट गेरा गड़ा हो गया पानी यहां से निकलनी राइस इसमें से गंदा पानी सारा इसमें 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 आता है सर यह गौर्मेंट को देखना चाहिए जल्दी से जल्दी जो डिपार्डमेंट है वह मतलब यह करवाएं जिस वज़े से आगे वह एक नारदन आए वह भरता है जिसकी वज़े से यहां पानी आता है और पानी के वज़े से आदा टंगा पहले ही तूट चुका है पीछे चै यह तो हमें कोई नॉलेज नहीं है लाइफ टाइम्स टीवी के लिए सोनन बेरो के रेपोर्ड आपके विधायक ने पिछले चार साल में क्या कुछ किया? क्या मुकम्मल हुआ और किसे किया दरकिना? जनता से कितना रहा सरुकार और क्या रही विकास के रफता है? लाइफ टाइम्स टीवी दिखा रहा है हर एक विधायक का रेपोर्ट कार्ड खास वीडियो सीरीज में देखिए आपके विधान सबा इलाके में विकास के दावे और उन पर विपक्षियों का पलटवार शाथी इलाके के निश्पक्ष लोगों की निश्पक्ष र्राय भी हर हफ्ते केवल लाइफ डाइम्स टीवी पर आप भी अपने विधायक के कारेकाल पर टिप्पनी करना चाहे तो हमें भेज़े अपना वीडियो ब्यासी एकसो अठान में 00003 या ब्यासी एकसो अठान में 00004